नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ONLINE Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ बड़ी अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है यूपी टीईटी को लेकर। इसके अलावा उत्तर प्रदेश में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में, इसके साथ ही अगर बात की जाए सुप्रीम कोर्ट को लेकर, इसके साथ ही शिक्षा मित्रों के मामले के बारे में, साथ ही उत्तर प्रदेश के अंदर सतानवे हज़ार नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर एक एक करके सारी जानकारी आप सभी को डिटेल में दी जाएगी। लेकिन आप सभी वीडियो को पूरा देखें जिससे कि आपको जानकारी पूरी मिले। और जितने भी अभ्यर्थी इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को लाइक कर लें, साथ ही शेयर कर दें जिससे कि और भी छात्रों तक जानकारियाँ मिल पाएँ। तो जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर दो सबसे बड़ी पार्टियों की तरफ से जो अपना ऐलान है वो कर दिया गया है, मतलब कि बीजेपी के माध्यम से अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया गया है, जिसकी जानकारी मैंने आप सभी को दी। उसके बाद आप सभी ने देखा कि सपा के माध्यम से भी अपना घोषणा पत्र यहाँ से जारी कर दिया गया है और उसकी भी जानकारी आप सभी को मैंने वीडियो के माध्यम से दे दी थी। लेकिन अगर बात की जाए घोषणा पत्रों के आधार पर किसके घोषणा पत्र के अंदर क्या-क्या जानकारियां हैं, तो कुछ जानकारी आप सभी को ऊपर ऊपर से पहले से बता दी गई थी कि भारतीय जनता पार्टी के घोषणा पत्र को अगर देखा जाए तो उसके अंदर रोजगार को लेकर या फिर अगर बात की जाए स्वरोजगार पर ध्यान दिया गया है, बजाय नई शिक्षक भर्ती या फिर सरकारी नौकरियों के बारे में ऐसा कोई कॉलम देखने के लिए नहीं मिला है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर बात की जाती है सपा सरकार के घोषणा पत्र के बारे में, तो कई महत्वपूर्ण बिंदु देखने के लिए मिलते हैं जो कि शिक्षक भर्तियों को लेकर या फिर तमाम भर्तियों के बारे में, या फिर इसके अलावा अगर बात की जाए शिक्षा मित्रों के मामले को लेकर। आप जानते हैं कि शिक्षा मित्रों के समायोजन को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से रद्द कर दिया गया था। लगभग एक लाख सैंतीस सैंतीस हजार के समथिंग शिक्षा मित्रों का समायोजन निरस्त कर दिया गया था, जिसके आधार पर दो शिक्षक भर्तियां निकाली गई, उनहत्तर हजार अड़सठ हजार। उन दोनों के ऊपर शिक्षकों को नियुक्तियां भी मिल चुकी हैं। लेकिन इसी बीच उत्तर प्रदेश के अंदर चुनाव शुरू हो चुके हैं। चुनाव से पहले नए नए घोषणा पत्र आपको देखने के लिए मिलते हैं। अगर बात की जाए समाजवादी पार्टी के घोषणा पत्र के बारे में, तो लगभग पैंसठ पेज का एक घोषणा पत्र देखने के लिए मिलता है, जिसके क्रम में बहुत सारी जानकारियां दी गई हैं। अगर आपने वीडियो के माध्यम से सुना होगा, लेकिन इसके अंदर जो लिखा हुआ है वो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं जो कि मैं आप सभी को बताऊंगा, उसके बाद मैं अपनी आगे की बातों को आपके सामने क्लियर करूंगा। तो सबसे पहले अगर बात की जाए रोजगार को लेकर, तो यहाँ पे आप सभी को युवा और रोजगार का एक कॉलम देखने के लिए मिलता है, जिसमें उनका कहना है कि समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश युवाओं को साथ ही युवती को लेकर आत्मनिर्भर भविष्य के सुनिश्चित करेगी। इसके अलावा अगर बात की जाए गुणवत्ता शैक्षिक अवसर देखने के लिए मिलेंगे, स्वरोजगार के लिए कौशल विकास देखने के लिए मिलेगा, और भी तमाम चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई, जाति धर्म वातावरण को लेकर। ये बात हो जाती है आप सभी के शिक्षा के बारे में। यहाँ पे आप सभी के सामने जानकारियाँ देखने के लिए मिल जाएंगी किस प्रकार यहाँ से 2027 तक शत प्रतिशत यहाँ से उनके बारे में जानकारी दी गई है। इसके अलावा रोजगार को लेकर यहाँ पे जानकारियाँ देखने के लिए मिलेंगी, जिसकी जानकारी आप सभी जानते हैं कि रोजगार का मतलब हम कह सकते हैं कि प्राइवेट या फिर अन्य माध्यमों से मिलने वाला जो आप सभी को रोजगार है। लेकिन अगर बात की जाए सरकारी नौकरियों के बारे में, तो यहाँ पे कुछ और पॉइंट आप सभी को देखने के लिए मिलेंगे पेज नंबर 26 के ऊपर, जहाँ पे अगर बात की जाए शिक्षा मित्रों के बारे में भी जानकारी देखने के लिए मिल जाती है।
तो जैसा कि आप सभी को यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, व्यावसायिक शिक्षा के रूप में उनका कहना था कि सैनिक स्कूल खोले जाएंगे। इसके अलावा पाँच लाख युवाओं को कौशल विकास कार्यक्रम से जोड़ा जाएगा। इसी के नीचे आप सभी को शिक्षा से संबंधित जानकारियां देखने के लिए मिलेंगी, जिसके बारे में आप सभी के सामने कुछ यहाँ पे महत्वपूर्ण पॉइंट भी देखने के लिए मिल जाते हैं, जो कि संबंधित है शिक्षा मित्रों के बारे में। अब बहुत सारे छात्रों के मन में शिक्षा मित्रों को लेकर भी सवाल थे कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से उनकी यहाँ पे अगर बात की जाए नियुक्तियों को रद्द कर दिया गया था, लेकिन आगामी समय के अंदर अगर सपा सरकार बनती है तो उन्होंने अपने घोषणा पत्र में साफ शब्दों में लिखा हुआ है कि यहाँ पे शिक्षा मित्रों की बहाली की जाएगी, उनका जो प्रशिक्षण का कार्यक्रम होगा उसको दोगुना किया जाएगा। इसके अलावा उनके लिए विशेष अभियान भी चलाया जाएगा, जिसके माध्यम से शिक्षा मित्रों का यहाँ पे कहीं ना कहीं जो वेतन है उसके अंदर भी आप सभी को वृद्धि देखने के लिए मिलेगी। शिक्षा मित्रों का मानदेय पाँच हज़ार रुपये की वृद्धि भी की जाएगी और उन्हें तीन साल के भीतर सरकारी नौकरी भी दी जाएगी। अब यहाँ पे छात्रों के मन में अलग-अलग सवाल हैं। उसका सबसे बड़ा कारण ये है कि शिक्षा मित्रों की नियुक्तियों को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से रद्द जब किया गया था तो यहाँ पे उनका कहना था कि इनके पदों पर शिक्षकों की जो भर्ती है वो करवाई जाएगी, जो कि सरकार की तरफ से पहले से कर दी गई है। लेकिन अब ऐसे में सवाल तो बहुत सारे हैं, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही है कि अगर शिक्षा मित्रों को यहाँ पर नियुक्तियाँ दी जाती हैं तो कितने पदों पर नियुक्ति मिलेगी, क्योंकि लगभग प्रदेश के अंदर एक लाख अट्ठावन हज़ार से ज़्यादा शिक्षा मित्र हैं। पहला। दूसरा बिंदु यह है कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश को किस प्रकार लागू किया जाएगा, क्या इनके लिए कोई अलग से प्रावधान बनाया जाएगा। हालांकि यहाँ पे लिखा हुआ है कि अभियान चलाकर इनको जो नियुक्तियां वो दी जाएंगी, लेकिन क्या प्रोफार्मा होगा, क्या फॉर्मूला लगाया जाएगा, इसकी जानकारी तो बाद में दी जाएगी। लेकिन शिक्षा मित्रों के बारे में सरकार ने पूरा स्पष्ट कर दिया है। लेकिन अगर बात की जाए प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर, आप सभी ने बीजेपी का घोषणा पत्र देखा, उसके अंदर छात्रों को बड़ा झटका लगा। उम्मीद थी सरकार से कि भाई अलग-अलग आने वाले सरकारों की तरफ से घोषणा की जा रही है, आपकी तरफ से कहा गया, कांग्रेस की तरफ से कहा गया, तो हो सकता है कि बीजेपी के माध्यम से भी घोषणा की जाती, लेकिन उन्होंने ना तो शिक्षक भर्तियों को लेकर और ना ही सरकारी नौकरियों के बारे में कोई ऐलान किया। सेम अगर बात की जाए सपा के माध्यम से, उन्होंने अपने बयान के अंदर ये कहा कि सरकारी शिक्षकों की अगर बात की जाए जो भी पद खाली है उनको एक साल के अंदर भरा जाएगा। लेकिन अगर बात की जाए जो छात्रों की तरफ से मांग की जाती थी कि सतानवे हज़ार पदों को यहाँ पे अपने घोषणा पत्र के अंदर शामिल किया जाए, हालांकि उस मुद्दे को इसके अंदर शामिल नहीं किया गया। लेकिन यहाँ पे अगर बात की जाए बीएड बीटीसी तमाम छात्रों के नाम लिखे हुए हैं, हालांकि बीएड वाले अभ्यर्थियों का नाम तो नहीं है, लेकिन बीटीसी वाले छात्रों की बात की जाए या फिर गणित विज्ञान को लेकर बात की जाए, जूनियर शिक्षकों की भर्ती की बात की जाए जो कि उनतीस हज़ार की उस भर्ती की बात की गई है। इसके अलावा बीपीएड वाले छात्रों के बारे में भी जानकारी देखने के लिए मिलती है और भी तमाम चीज़ें आप सभी को देखने के लिए मिलेंगी। लेकिन अगर बात की जाए खुलकर प्राथमिक शिक्षक भर्ती के विज्ञापन को लेकर, वो किसी भी घोषणा पत्र के अंदर देखने के लिए नहीं मिला है। इस बात में कोई दो राय नहीं है कि सपा की तरफ से जारी घोषणा पत्र कहीं ना कहीं युवाओं को अपनी तरफ लाने का प्रयास है, लेकिन भाजपा के घोषणा पत्र के अंदर यहाँ पे अगर देखा जाए तो कोई भी यहाँ पे छात्रों के लिए चीज़ें नहीं लिखी हुई हैं। लेकिन फिलहाल इसके अंदर उसके अंदर ज़मीन आसमान का अंतर है।
लेकिन दोनों में सबसे बड़ा जो कहीं ना कहीं कॉमन चीज़ है वो यही है कि सतानवे हज़ार शिक्षक भर्ती या फिर प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर खुलकर लिखित तौर पर जानकारी किसी के अंदर नहीं दी गई है। भले ही उन्होंने अपने बयान के अंदर ऐलान किया है कि आगामी समय के अंदर जो भी शिक्षकों के पद खाली हैं उनको यहाँ से भरा जाएगा। हालांकि घोषणा पत्र तो बहुत बड़ा है, उसके बारे में ज़्यादा पढ़ेंगे तो बहुत लंबा हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल यही है कि जब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से शिक्षा मित्रों की नियुक्तियों को रद्द कर दिया गया है तो यहाँ पर सरकार की तरफ से किस प्रकार शिक्षक उनको बनाया जाएगा, क्या कोई और रास्ता अपनाया जा सकता है, जैसे कि सभी को टीईटी क्वालिफाई करवा के उनको यहाँ से नियुक्ति दे दी जाए या फिर शिक्षक भर्ती के माध्यम से उनको बैठने का मौका दिया जाए, क्योंकि उन्होंने अपने घोषणा पत्र के अंदर बिल्कुल स्पष्ट किया हुआ है। तो वहीं दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट का आदेश था कि एक लाख चालीस हज़ार शिक्षा मित्रों के पदों पर जो नई शिक्षकों की भर्ती है वो होनी चाहिए जो कि क्वालिफाइड हो टीईटी के साथ ही अगर सरकार सुपर टीईटी लगाती है तो। पहला। दूसरा कहने की अगर बात की जाए नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर तो यहाँ पर सपा के माध्यम से ऐलान तो किया गया है, लेकिन लिखित तौर पर किसी के माध्यम से भी सतानवे हज़ार शिक्षक भर्ती के मुद्दे को अपने घोषणा पत्रों में शामिल नहीं किया गया है, जो कि कहीं ना कहीं छात्रों के लिए कह सकते हैं कि झटका है। उनको उम्मीदें थी कि आगामी समय के अंदर अगर कोई भी सरकार यहाँ से आना चाहती है, जैसे कि आम आदमी पार्टी ने सतानवे हज़ार का ऐलान किया, अगर बात की जाए कांग्रेस को लेकर उन्होंने डेढ़ लाख शिक्षक भर्ती का ऐलान किया, लेकिन अगर बात की लिखित तौर पर दोनों घोषणा पत्रों के अंदर कोई भी पदों की संख्या के बारे में जानकारी नहीं दी गई है। मैं किसी पार्टी का विरोध और सपोर्ट नहीं कर रहा हूं, लेकिन जो चीज़ें आप सभी के सामने उसको कहने की विश्लेषण आप सभी के सामने रखा जा रहा है। अलग अलग पार्टियों के माध्यम से अलग अलग घोषणा की गई है, लेकिन कहीं ना कहीं अगर बात की जाए नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के विज्ञापन को लेकर, अभी भी सरकारें पूरे तरीके से बोलती हुई दिखाई नहीं दे रही हैं कि भाई कितने पदों पर भर्तियों के विज्ञापन जारी होंगे और कितने पदों पर भर्ती आप सभी को देखने के लिए मिलेगी। क्योंकि छात्रों ने यहाँ पे जो मांग रखी थी वो ये थी कि सतानवे हज़ार पदों पर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन पहली कैबिनेट के अंदर जारी किया जाए, क्योंकि आप जानते हैं कि कोई भी सरकार आएगी तुरंत शिक्षक भर्ती नहीं देगी। यही वजह है कि छात्रों की तरफ से दबाव बनाया जा रहा है कि सतानवे हज़ार शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी हो। लेकिन अभी अगर बात की है दो बड़ी पार्टियों के मैनिफेस्टो के अंदर ऐसा कुछ देखने के लिए नहीं मिला है लिखित तौर पर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। लेकिन अगर बात की जाए वही दूसरी तरफ अपनी अगली अपडेट की तरफ जो कि संबंधित है यूपी टीईटी को लेकर। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि यूपी टीईटी की Answer key को लेकर काफ़ी लंबे समय से अभ्यर्थी इंतजार कर रहे थे। ऐसे में अगर बात की जाए यूपी टीईटी की Answer key को लेकर, सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी के माध्यम से मिली जानकारी के अनुसार यहाँ पे जो आपत्तियां प्राप्त हुई थी छात्रों की तरफ से, उनको उठाकर विषय विशेषज्ञ समिति के पास भेज दिया गया है। अभी तक जो जानकारी मिल रही है उसके आधार पर देखा जाए तो यूपी टीईटी की Answer key जो होगी वो रिजल्ट से एक दिन पहले जारी करने को लेकर यहाँ से योजना बनाई जा रही है। हालांकि तेईस तारीख को बताया गया था, लेकिन अब जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक यूपी टीईटी की संशोधित Answer key चौबीस तारीख को जारी हो सकती है और पच्चीस फरवरी को इसका जो परिणाम है वो जारी कर दिया जाएगा। लेकिन अगर बात की जाए CTET 2021 के परिणाम को लेकर, अभ्यर्थी इसका भी काफ़ी लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं। CTET 2021 के परिणाम के बारे में जानकारी देखने के लिए मिली थी कि यहाँ से संशोधित आंसर की जारी होते उसका परिणाम जारी कर दिया जाएगा। अभी तक अगर बात की जाए तो 15 फरवरी तक यहाँ से जानकारी देखने के लिए मिली है, लेकिन अगर बात की जाए 12 तारीख के बाद में कभी भी CTET 2021 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि इसके बाद सीबीएसई के माध्यम से जल्दी नए CTET को लेकर तैयारियां शुरू की जाएंगी। हर साल CTET की परीक्षा दो बार करवाई जाती है, यही वजह है कि इस बार जल्दी से जल्दी इसका परिणाम घोषित करके नए CTET को लेकर सीबीएसई के माध्यम से तैयारियां की जा रही हैं और जल्दी CTET 2022 का नोटिफिकेशन भी यहाँ से जारी कर दिया जाएगा। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।